Good morning students, YouTube channel India old age में आपका बहुत बहुत स्वागत। आज हम इस वीडियो में समुद्रगुप्त का साम्राज्य तथा उसकी शासन व्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा, समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन भी कहा गया है और समुद्रगुप्त एक वीर एवं साहसी शासक था जिसने भारत में बहुत कुछ किया था और इसके काल के जो सिक्के हैं वो भी बहुत ही प्रसिद्ध हैं। ठीक है, गुप्त काल के बारे में भी हमने काफ़ी कुछ पढ़ा है, तो आप प्लेलिस्ट में जाके और वीडियोस गुप्त काल के बारे में प्राप्त कर सकते हैं। तो देखिएगा, यदि आपने YouTube channel India old age को सब्सक्राइब नहीं किया तो करें। आपको यहाँ पर परीक्षा से संबंधित और इतिहास विषय की महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी। आप परीक्षा की तैयारी अच्छे से कर सकते हैं। ठीक है, तो देखिएगा, पढ़ते हैं समुद्रगुप्त का साम्राज्य तथा शासन व्यवस्था। प्रयाग प्रशस्ति के प्रारंभ में आठ श्लोक प्राप्त होते हैं, जिनमें से कुछ खंडित अवस्था में हैं। चतुर्थ श्लोक में चंद्रगुप्त प्रथम द्वारा समुद्रगुप्त के उत्तराधिकारी चुने जाने का विवरण प्राप्त होता है। इस विवरण से पता चलता है कि चंद्रगुप्त ने अपना उत्तराधिकारी चुनने के लिए अपने सभासदों की एक सभा बुलाई थी। ठीक है, चंद्रगुप्त प्रथम समुद्रगुप्त के गुणों पर इतना अधिक मुग्ध था कि भरी सभा में उसने गले से लगाते हुए ये घोषणा की, आर्य तुम योग्य हो, पृथ्वी का पालन करो। ठीक है, प्रशस्तिकार ने आगे लिखा है कि जहां इस घोषणा से चंद्रगुप्त के दरबारी प्रसन्न हुए, वहीं अन्य राजकुमार दुखी हो गए। इस विवरण से यह स्पष्ट होता है कि समुद्रगुप्त को अपने अन्य भाइयों से उत्तराधिकारी का युद्ध लड़ना पड़ा था। इस विद्रोह का नेतृत्व काच नामक उसके भाई ने किया था। काच नामक नामधारी कुछ सिक्के प्राप्त होते हैं। इनके मुख्य भाग पर राजा की आकृति तथा मुद्रालेख तथा पृष्ठ भाग पर सर्व राज्योच्छेदता अर्थात समस्त राजाओं का उन्मूलन करने वाला विरुद्ध अंकित है। इस काच नामक राजा के बारे में पूरी तरह से जानकारी प्राप्त नहीं होती है, सिर्फ अनुमान लगाया जा सकता है। समुद्रगुप्त का साम्राज्य तथा उसका उसकी शासन व्यवस्था कैसी थी देखिएगा। समुद्रगुप्त ने अपने विजयों के परिणाम स्वरूप एक विशाल साम्राज्य की स्थापना की, जो उत्तर में हिमाचल से लेकर दक्षिण में विंध्यपर्वत तक तथा पूर्व में बंगाल की खाड़ी से लेकर पश्चिम में पूर्वी मालवा तक विस्तृत था। कश्मीर, पश्चिमी पंजाब, पश्चिमी राजपूताना, सिंध तथा गुजरात को छोड़कर समस्त उत्तर भारत इसमें शामिल था। दक्षिणापथ के शासक तथा पश्चिमोत्तर भारत की विदेशी शक्तियां उसकी अधीनता स्वीकार करती थी। इस प्रकार समुद्रगुप्त ने अपने पिता से जो राज्य उत्तराधिकार में प्राप्त किया था उसे एक विस्तृत साम्राज्य में ढाल दिया। प्रयाग प्रशस्ति के शब्दों में उसने अपने बाहुबल के प्रसार द्वारा भूमंडल को बांध लिया।
पाटलिपुत्र इस विशाल साम्राज्य की राजधानी थी, ठीक है। समुद्रगुप्त ने अत्यंत नीति निपुणता के साथ शासन का संचालन किया। केंद्रीय भाग का शासन उसके प्रत्यक्ष नियंत्रण में था। प्रशस्ति में उसके कुछ प्रशासनिक पदाधिकारियों के नाम मिलते हैं जो इस प्रकार से हैं। सांधिविग्रहिक, यह संधि तथा युद्ध का मंत्री होता था। इसके अधीन वैदेशिक विभाग होता था। समुद्रगुप्त का सांधिविग्रहिक हरिषेण था, जिसने प्रयाग प्रशस्ति की रचना की थी। खाद्य खाद्यटपाकिक खाद्यटपाकिक यह राजकीय भोजनालय का अध्यक्ष था। इस पद पर ध्रुवभूति नामक पदाधिकारी कार्य करता था। अगला है कमुारामात्य। तो अल्टेकर के अनुसार आधुनिक भारतीय प्रशासनिक सेवा के पदाधिकारियों की भांति ही कमुारामात्य उच्च श्रेणी के पदाधिकारी होते थे। वे अपनी योग्यता के बल पर उच्च से उच्च पद पर पहुंच सकते थे। यही कारण है कि गुप्त लेखों में विषयपति, राज्यपाल, सेनापति, मंत्री आदि सभी को कमुारामात्य कहा गया है। गुप्त प्रशासन का यह पद अति महत्वपूर्ण था। अगला है महादंडनायक। तो यह एक पुलिस विभाग का प्रधान अधिकारी तथा फौजदारी का न्यायाधीश था। यह सेना का उच्च पदाधिकारी होता था। संभवतः प्रयाग प्रशस्ति में इस पदाधिकारी का उल्लेख महासेनापति के अर्थ में किया गया है। यह पद हरिषेण के अधिकार में था। समुद्रगुप्त के शासन व्यवस्था के विषय में ज़्यादा जानकारी प्राप्त नहीं होती है। प्रयाग प्रशस्ति में उल्लेखित भुक्ति तथा विषय शब्दों से हम ये निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि उसने अपने साम्राज्य का विभाजन प्रांतों तथा जिलों में किया था। ठीक है, तो देखिएगा इस वीडियो में हमने जो समुद्रगुप्त है उसके बारे में, उसकी शासन व्यवस्था के बारे में जानकारी प्राप्त की। आगे भी हम आपको ऐसे ही इसी प्रकार से वीडियो दिखाते रहेंगे, तो बने रहे YouTube channel IndiaOldDays पे।